हेलो माई डियर स्टुडेंट वेलकम टू सीराम जानके अकैडमी माइसल प्रिंस दुभेदी फाउंडर डाइक्टर आप सीराम जानके अकैडमी बच्चो जैसे कि आज आप देख रहे हैं स्पेशल फीजिक्स क्लासेस फॉर नीट टॉंटी टॉंटी वन एस्पारेंट्स त देखते हैं प्टा की अश्वा लिख मात कि ओशीर कने ग्ल suspects करते हैं तो सबसे पहले अगर खोड़ी चांट करें कि वाट इलक्तों स्टाडिक स्टॉड़ियं तो देखते हैं इलक्तों static chapter अब देखें बीटा अगर इट्र इट्रॉ स्टाट करें तो इसमें आपको एक बात बता तो में अपनous testkin 1933 की स्टड़ी करते किस्टड़ी करते हैं रह स्ट्रडी करते हैं मतला इल्क्तोर कvä-टू कर तौ अब तो यहां पर को सटनराइज driving थो झार्टक्वाटर थी जो हुआ मैंने सब्सक्राइज करें चार्जала को सब्सक्राइए है तो यहां पिसे नुवाट इस चार्ज अगर इस चार्जग की बत करते हैं कि अगर अविप बेटा, scalar quantity होती है, ये तो अपने last class में बताया था, कि quantity, कोई भी quantity होगी, वो two types की हो सकती है, या तो vector, या तो बेटा, scalar, अगर vector है, तो two चीजों की requirements होगी, magnitude and direction, और scalar है, तो only on magnitude की requirement होगी, तो charge क्या होता है, बेटा, scalar quantity होती है, ठीक है बेटा, अब जो है, एक चीज और बत कोई भी matter है, charge matter की वो property है, जिसके दोरा वो experience करता है, electric and magnetic effect को, जिसके दोरा वो experience करता है, electric and magnetic effect को, तो charge matter की वो property है, matter की property है, जिसके दोरा वो experience करेगा, by which matter experience करेगा, electric and magnetic effect को, बेटा experience करेगा ठीक है बेटा तो यह तो charge की definition हो गई कि charge जो है matter की वह property है why which electric matter experience करती है electric and magnetic effect को ठीक है बेटा यह अपने देखा अब बेटा यहाँ पे एक चीज़ बताते हैं कि जो electrostatic chapter electric charge and field यह as similar है 11th NCRT का chapter number gravitation जो chapter gravitation है उसके similar है ठीक है बेटा वहाँ पे अपने बात करते हैं जैसे वहाँ पे mask की बात करते हैं वैसे यहाँ पे बेटा charge की बात करते हैं जैसे वहाँ mask की बात करते हैं वैसे यहाँ बेटा charge की बात करते हैं अगर यहाँ पे एक difference बताएं, तो यहाँ पे ऐक बहुत अच्छा point बतारहे हैं, जर्ज zarg जो होता है वो associator होता है bên maths से, but difference यह भता है, que maths जो होता है वो always positive होता है, mroscoposinkka ऐसा होता है बेटा? always positive होता है, while जबकि चर्ज जो होता है बėटा, वो positive भी हो सकता है और negative भी हो सकता है चार्ज positive भी हो सकता है while mass always positive होता है ठीके बैटा यह अपने देखा इसके बाद 2-3 charge के बारे में देख रहेते हैं कि electron जो होता है electron अगर हम 3 particle को compare करें electron को देखें proton को देखें neutron को देखें और इनके सब के चार्ज के बारे में and मास के बारे में इसकी करें चार्ज के बारे में देखे है और मास के बारे में अपन देखे तो इलक्टॉन पर चार्ज कितना होता है माइनस का 1.6 into 10 कि पाइवर, मा इनस ninkling कुलाम, माइनिस का इन सिक्स इन्टू की पाइवर, माइनिस का 19 कुलाम ठीक है बाइटा, ये लेक्ट्राइवएट परais लार्ड होटा है, अगर पोटान की चार्ज की कररें तो पल्स का 1.6 इन टान की पाइवर, माना 19 कुलाम ये प्रोटान पे चार्ज होता है न्यूटान पे चार्ज की बात करें तो न्यूटान कैसा होता है न्यूटान कैसा होता है न्यूटान कैसा होता है न्यूटान होता है इसमें चार्ज कितना होता है जीरो चार्ज कितना होता है जीरो होता है ठीक है बेटा अगर अप 1.67 into 10 to ki power minus 27 kg minus 27 kg और गर न्यूटान के बात करें तो 1.68 into 10 to ki power minus 27 minus 27 kg ये न्यूटान का मास होता है कि यहाँ रिभलब ध्यान देने वाली बात ही यहаँ न्यूटान का मास है न्यूटान का आपक आ रहा है न्यूटान का न्यूटान न्यूटान का जो मास होगा बिटा वो मास प्रोटान के मास से ज्यादा होगा न्यूटान का जो मास होगा बिटा वो किसे प्रोटान के मास से क्या होता है प्रोटान के मास से क्या होता है ज्यादा होता है न्यूटान का मास प्रोटान के मास से ज्यादा होता है यह अपन यहा तो alpha particle को जो charge होगा बेटा वो two times होगा charge off hydrogen के charge off hydrogen या बोल दो या charge off proton बोल दो तो two times होगा charge off proton और proton में charge होगे तो 1.6 into 32 power minus 19 kulam अगर बेटा mass किसकी बात करें तो इसका mass होता है four times mass of hydrogen atom four times होता है mass of hydrogen atom hydrogen atom के mass के four times होता है ठीके बेटा क्योंकि यह क्या हो गया इसका atomic number हो गया यह इसका mass number हो गया तो four times होता है mass up hydrogen atom के तो यह अपने जो है charge के बारे में दो तीन चीज़े देखी अब बेटा यहाँ पर आपको बताते हैं कि इसकी unit charge की unit के बारे बताते है चार्ज की unit बहुत important है अगर charge की unit की बात करें तो सबसे पहली unit होती है coulom next होती ही बेटा ampere into second ampere second अगर इसकी cgs unit की बात करें तो cgs unit होती है इसकी esu and होती है amu asu and होती है क्या बेटा amu और बेटा एक conversion याद रखना है एक coulom is equal to होता है 3 into 102 की power minus 9 esu 3 into 102 power minus 9 esu ये बेटा conversion अपनको याद रखना है ठीक है बेटा तो ये अपनने charge के बारे में देखा कि charge scalar quantity होती है उसकी unit के बारे में देखा charge matter की वो property होती है जिसके दोरा हो experience करता है electric and magnetic effect को experience करता है charge associator होता है बिद मास से मास जो है always positive होता ह है इसके बार अपनने देखा charge जो है लक्तान पोटान न्यूटान पर charge कितना होगा उसका मास कितना होगा alpha particle में कितना charge होगा कितना मास होगा इसके बारे में अपनने देखा देन जो है unit के बारे में देखा कि charge की unit कौन कौन सी हो सकती है ठीक है बेटा अब जो है अपन अप इसार्ज की कौन कौन सी प्रापर्टी जिए आप उपन उसको देखते हैं प्रापर्टी जॉब चार्ज के बारे में, तो अगर आप अब present चार्ज के बारे में start करें तो सबसे पहली property होती है Additive in nature कैसा होताई बैटा,iditive in nature, charge जो होता है वो कोई स कोब से से एक YouTube से के फॉर्मम की इसको समझे है जैसे एक जामपल दक्ते है कि की एक बाड़ी है उसमें चार्ज is प्लस बादी फ्लस फ्लन क्युक्व फ्लस तू क्युलाम माइनस 3 कुलाम चार्ज है एंड कितना है बेटा प्लस 4 कुलाम चार्ज है तो अगर बेटा अगर हम नेट चार्ज पूछें यहाँ पे आप से यहाँ पे आप से पूछें नेट चार्ज कितना होगा तो प्लस 1 कुलाम प्लस 2 कुलाम यह दोनों एड हो करके कितना हो जाएगा प्लस 3 कुलाम हो जाएगा प्लस 3 कुलाम और यह बेटा माइनस 3 कुलाम तो यह दोनों 0 हो जाएगा और कितना बचेगा प्लस 4 कुलाम तो चार्ज कितना बचेगा बेटा प्लस 4 कुलाम चार्ज जो है इस बॉडी में बचेगा तो यह आपने simple addition कैसे कर लिया क्योंकि additive in nature charge की property होती है कि वो additive होता है nature में इस base में अपने क्या है simple addition देख कर लिया अगर बेटा इसके बाद dipole की बात देखें अगर additive in nature में होता है तो अगर अगर अपन dipole की बात करें अगर अपन किसकी बात करें डाइपोल की तो dipole में जो बेटा net charge होगा dipole में net charge होगा वो कितना होगा बेटा जीरो dipole में net charge कैसा होगा जीरो क्योंकि dipole क्या होता है दो equal and opposite charge होते है प्लस क्यों हो माइनस की हो गया, यह जो है distance में रखे होते हैं, 2L की distance में रखे होते हैं, तो यह क्या होता है, dipole होता है, यह system, तो net charge कितना आएगा, 0 आएगा, dipole का net charge कितना होगा, 0 होगा, ठीक है बिटा, यह अपन ने देखा, net बिटा, इसकी property देखते है, charge की charge is conservative होता है charge कैसा होता है charge is तो isolator system में ना तो charge को अपन create कर सकते हैं ना इधर charge created और not humiliate isolated system का जो चार्ज है वो always क्या होगा बेटा isolated system का चार्ज होगा आगर rubber property की बात करें तो वो है quantization of charge क्या है बेटा quantization of charge यह बहुत important property है quantization of charge quantization of charge के बारे में अगर start करें तो सबसे बहुले दो point इसके बारे में बहुत important है यह quantization of charge के बारे में बताया था फेराडे नामक scientist ने बताया था और बेटा mulekins का जो oil drop experiment है mulekins oil drop experiment mulekins oil drop experiment इसके दोरा अपन जो है quantization of charge के बारे में समझते हैं मुलकें soil drop experiment से अपन जो है quantization of charge के बारे में अपन समझते हैं ठीक है बेटा आंगे बेटा quantization of charge के बारे में बताते हैं कि actually में होता क्या है तो quantization of charge का मतलब है कि charge जो होता है वो quantized होता है चार्ज बेटा कैसा होता है कौन्टाइज होता है कौन्टाइज का मतलब क्या है आगे मतलब इसका समझते है कि चार्ज आफ एन वन बॉड़ी किसी एक बॉड़ी पे जो चार्ज होता है वो इंटेग्रल मुल्टिपल होता है चार्ज आफ इंटेग्रल मुल्टिपल होता है म इन्टेडरेल मLT पल वो क्या होगा बेटा इन्टेडरर मल्टीबल होता है दो मिनिमुम चार्ज को सकता है चार्ज ऑफ एलक्ट्राउण एलक्ट्राउण के जाज के । बराबर हो सकता है तो minimum charge कितना हो सकता है minimum charge charge of electron के equal हो सकता है ठीक है बटा तो charge of in one body integral multiple होगा quantum charge के that is minimum charge that is charge of electron के ठीक है बटा अब अपन देखते हैं यहाँ पे कि एक यहाँ पे formula निकल क्याता है q is equal to plus minus n e q is equal to plus minus n e अगर यहाँ पे अपन बात करें यहाँ पे देखें तो n क्या है बटा number of electrons n होते है number of electrons और e बटा क्या होता है charge of electron e क्या होता बटा charge of electron electron पे charge यह e होता है अब बटा यहाँ पे कोसर आपको बताते हैं जैसे अगर हम example देते 3.2 into 102 की power minus 16 कूलाम चार्ज है और 1 है 3.6 into 102 की power minus 16 कूलाम अब बटा देखिए अब अपने पुछा कि एक किसी एक body है उसमें charge 3.2 into 102 power minus 16 कूलाम और दूसी body में charge 3.6 into 102 power minus 16 कूलाम इसमें से कौन सा charge बटा exist कौन सा charge कौन सा charge possible है कौन सा charge possible है कौन सा charge possible नहीं है तो आप वही quantization of charge का फंडर लगाएंगे यह quantization of charge क्या होता है charge of charge के that is minimum charge तो minimum charge के क्या होगा integral multiple में होगा और minimum charge कितना होता है 1.6 into 10 to power minus 19 कूलाम तो बेटा minimum charge के integral multiple में कौन सी चीज आ रही है यहाँ पे देखिए अगर minimum 1.6 के देखे तो integral multiple में यह आ रहा है 3.2 क्या 3.6 कभी integral multiple में आएगा नहीं तो यह charge possible नहीं है और यह charge क्या है बेटा possible है तो जो integral multiple में होगा वो charge possible होगा जो integral multiple में नहीं होगा वो charge possible नहीं होगा तो इस तरह अपने यह four basic property थार्ड बेसिक प्रॉपर्टी देखिए कि क्वांटाइज जिसान आप चार्चार्ज क्या होता है बेटा क्वांटाइज होता है इसके बार इसके बाद अपन देखते ह क्वार्च के बारे में कोसान आता है बेटा क्वार्च के बारे में देखते है कि क्वार्च क्या होता है वाटिज क्वार्च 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 क् पेर में पायता है, singly exist नहीं करता, और quark की बात करें, तो बैटा, इसमें जो quark में charge होता है, क्या होता है, quark में जो charge होता है, वो होता है, plus minus e y 3, और plus minus two e y 3, अगर बैटा, plus minus e y 3 की बात करें, तो यह जो होता है, यह होता है, down quark, यह क्या होता है, down quark, और plus minus two e y 3 की बात कर करणा है ठीक है इसके बाद बैटा बैटा देखते हैं नेश्ट अच्वड़ा आप से कोसन पूछते हैं कि अगर अपन बात करें अगर कोसन के फार्म में बादने हैं कि एक बॉड़ी में सब्सक्राइब सब्सक्राइब बोन देंगे तो most of the student question देंगे कि A body में charge जाता है क्योंकि plus two column है और B body में charge कम है क्योंकि minus two column है तो बैटा ऐसा नहीं है यह कुछ भी यह जो plus two column minus two column है इसमें जो है both having same charge both body both body having same charge both body having both body having same charge दोनों body में क्या है बैटा चार सेम है बड़ क्याशी का difference है जो plus or minus यह और नीचर बटाता है प्लासर मैंस क्या बता था इसका means यह नहीं होता है do not means that is कि grappling is trigger then the minus two column charge तो प्लैस टो कुलाम चार्ज ज्याद है मैं च्थन ऊंच 이제 ये मतलम नहीं है बस ? का मतलब है केवल नेचर बता रहा है कि प्लेस टू कुलाम टू कुलाम ए बाड़ी में प्लेस टू कुलाम चार्ज है और भी बाड़ी में माइनस टू कुलाम चार्ज है ठीक है बेटा नेस्ट बेटा एक पॉइंट अपन हैस्टेक बना के देखते हैं कि जो चार्ज होगा बेटा वह चार्ज विल न एक्जर्ट फोर्स ऑन इसल्फ फोर्स ऑन इसल्फ चार्ज कभी फोर्स ऑन इसल्फ चार्ज कभी अपने खुद के ओपर जो है फोर्स एक्जर्ट नहीं करता चार्ज भी नेवर एक्जर्ट फोर्स ऑन इसल्फ चार्ज कभी खुद को फोर्स एक्जर्ट नहीं करता तो इस त देखी तो देखी वेटा अगर अपने देखें तो सबसे पहले स्टार्ट कि अपने चार्ज के बारे में चार्ज के बारे में बताया कि लक्ट्र इस्टार्ट में चार्ज की स्टेडी होती है चार्ज स्केलर कॉंटिटी होती है और चार्ज मैटर की वह प्रॉपर्टी है वा सकते हैं यहां बता है नुटरान का जो मास होगा वह ज़गा प्रोटन के मास से लेखावा अलपा इक जो ईुञीने की चार्ज की हमकेश mk6 वीस यूने की और पता आयए को लाम दो टू थी क्रिए ना तो इस दीफित होगा ना ही इसका इसका इसको प्रूब करते हैं और अपने देखा कि charge quantize होता है quantize का मतलब है कि charge of an one body integral multiple होगा quantum charge का मतलब क्या है minimum charge that is charge of electron minimum charge that is capital charge of electron इसके आद अपन ने देखा q बराबर plus minus n e n क्या होता है number of electron होता ही जो है charge होता है electron पे और अपन ने यह को संद किया इसका कार के बारे में देखा कि कौर के बारे फैडार ने ने बताया था सिंगली एक्जिस्ट नहीं करता है इसका चार्ज जो है plus minus e by 3 को और plus minus 2 e by 3 और plus minus e by 3 डाउन कॉर्क फिर पेटा एक अपने सिंपल सा कोसन देगा इसका बताया कि charge will never exert force on itself चार्ज कभी अपने CRT के questions करने and CRT बेज़ी जो है syllabus को finish करना है ठीक है बिटा तो अपन इसमें क्या है बहुत ज्यादा थिरी दी हुई है सुरवात वाले portion में लेकिन जो थिरी के अल्टर इंपॉर्टेंट पॉइंट थे चार्ज के बारे में about the charge and its property के about जो भी अल्टर इंपॉर्टेंट पूलाम सलाम ठीक है बेटा तो ओके थाइंक्यू बेटा